Hi doston, आज मैं आपको बताने वाला हूँ आधी decoration jhalar jalne की क्या प्रॉब्लम होती है, आप उसको कैसे पहचानेंगे और कैसे उसको ठीक करेंगे। दोस्तों चलिए मैं ये आपको एक झालर दिखाता हूँ। देखिए इसमें प्रॉब्लम बिल्कुल सेम है, इसमें प्रॉब्लम यही है कि ये आधी जल रही है। तो मैं इसको फ़िलहाल पावर में लगा देता हूँ। दोस्तों इसको पावर में लगा दिया है, ठीक है। अब आप देख पा रहे होंगे कि इसमें आधी झालर जो है वो जल रही है और ये आधी जो दूसरे कलर की एलईडी है ये बिल्कुल भी नहीं जल रही है। दोस्तों इसमें मान लीजिए ये देखिए कि गुलाबी और ये पीले कलर की जो एलईडी हैं ये नहीं जल रही हैं। अब दोस्तों हम सबसे पहले तो ये समझ लेते हैं कि इसकी वायर जो है वो किस तरह से होती है। दोस्तों इसमें टोटल छः वायर हैं, जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि इसमें टोटल देखिए एक वायर इसकी टूटी हुई भी है। तो दोस्तों ये आधी झालर जलने की जो प्रॉब्लम होती है वो ये होती है कि मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए देखिए दोस्तों, आधी झालर जलने की प्रॉब्लम ये होती है कि इसके जो इसमें दो चैनल बने होते हैं, ठीक है। ये इसमें पावर सप्लाई आती है हमारे ब्रिज रेक्टिफायर पर और ये इसको सप्लाई को ट्रांजिस्टर पर देता है और ये ट्रांजिस्टर जो है होते हैं दो चैनल के होते हैं, ठीक है। तो इसमें दो चैनल बने होते हैं और ये एक एक सेक्शन के लिए होते हैं, यानी कि आधी झालर एक चैनल चलाता है और दूसरी आधी झालर दूसरा जो ट्रांजिस्टर है वो चलाता है। तो दोस्तों इसमें अगर कोई एक ट्रांजिस्टर ख़राब हो जाता है या फिर उसकी पावर में सप्लाई में कुछ दिक्कत आ जाती है या फिर वो हमारे चैनल की जो वायर होती है वो टूट जाती है, तो फिर इस कंडीशन में आधी झालर जो है वो जलती है और आधी नहीं जलती है। दोस्तों ये किसी भी साइड की हो सकती है, ये शुरुआत की भी हो सकती है और ये आखिर की भी हो सकती है। अब दोस्तों हम इसको सबसे पहले कैसे पहचानेंगे? तो दोस्तों सबसे पहले तो आपको यही देखना होगा कि इसकी वायर वगैरह तो नहीं टूटी है। और दोस्तों अगर वायर नहीं टूटी है तो फिर आपको इस ट्रांजिस्टर को भी चेक करके देखना होगा कि ये फ़िलहाल ख़राब हैं या नहीं है। दोस्तों ऐसा भी हो सकता है, मान लीजिए आपके ट्रांजिस्टर अगर एक ट्रांजिस्टर ख़राब है और दूसरा आपका ठीक है तो आप वायर को दूसरे ट्रांजिस्टर पर भी लगा सकते हैं। पर दोस्तों इससे क्या होगा कि आपकी सारी झालर एक ही स्टेप में चलेगी, ठीक है। अलग अलग स्टेप जो होते हैं वो नहीं होंगे। या फिर आप चाहें तो इसको डायरेक्ट भी कर सकते हैं। अब हम इसको देखते हैं ट्रांजिस्टर पर लगा के। देखिए इस वाले पर मैं लगाने वाला हूँ। देखिए जब इस पर लगाता हूँ मैं तो ये दूसरे साइड के भी बल्ब देखिए वाइट और जो गुलाबी बल्ब हैं वो जलने लगते हैं। दोस्तों जो हमें ट्रांजिस्टर पर लगानी है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए वो वायर लगानी है जिस पर एलईडी लगी हो, ठीक है। जैसे कि आप देख सकते हैं एक ये वायर है और मैं इसको थोड़ा सा पास कर लेता हूँ। देखिए इसमें एलईडी लगी है और ये एलईडी सीरीज में होती है, ठीक है। आपको इसी तरह की जो वायर है वो एलईडी वाली वायर ही ट्रांजिस्टर पर लगानी है। जैसे कि आप देख लीजिए ये वायर है, ठीक है, और इसमें भी एक एलईडी लगी है और इसके आगे भी हम आगे को जाएंगे तो इसमें भी आगे भी एलईडी लगी है। तो दोस्तों यही वायर हमें ट्रांजिस्टर पर लगानी है और जो ये बिल्कुल सादा वायर है जो डायरेक्ट लास्ट तक गई है तो इस वायर में जो है दोस्तों एलईडी नहीं होती है और ये वायर हमें ग्राउंड पर लगाना है। दोस्तों इसका ग्राउंड आप कैपेसिटर से भी पहचान सकते हैं या फिर इसको डायरेक्ट यहाँ से ब्रिज रेक्टिफायर से भी पहचान सकते हैं। आशा करता हूं दोस्तों वीडियो आपको बहुत बहुत पसंद आया है। दोस्तों वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि और लोगों को भी इसका फ़ायदा मिल सके। दोस्तों आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को भी ऑल पर सिलेक्ट कर लें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।